Skewness में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक करवा रहे हैं। काफी लोग बार बार क्वेश्चंस कर रहे थे कि skewness में एक टॉपिक छूट गया है। ठीक है यार, छूट गया तो माथुर सर हाजिर है, करवा रहा है, बढ़िया से कीजिए। लेकिन उसके पहले Mathur Sir Classes को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, पहला बात। और अपने दोस्तों में अगर अच्छा लगे तो बाद में शेयर कीजिएगा। आप बोलेंगे सर सब्सक्राइब कर लिए सो, अरे अनसब्सक्राइब कर दीजिएगा बाद में, अच्छा नहीं लगेगा तो। आइए skewness के बारे में बात करते हैं। skewness जिसको बीटा वन से डिनोट किया जाता है, यानी यहां पर एक एमसीक्यू तैयार हो गया। अब skewness बोलते किसको है? A frequency distribution is said to be symmetrical. अब सिमेट्रिकल मतलब इवन होता है, यानी अगर कोई भी फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन जो दिया रहता है ना, फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टू फोर सिक्स ऐसे करके जो दिया रहता है, जिससे mean = mode = median आप बनाते थे, तो बोलता है वो even, said to be even when the frequencies are distributed evenly on either side of an average. Of an average, average किसको बोलते हैं? मीन को। यानी मीन के दोनों साइड में अगर इवनली बटा हुआ है, जैसे यहां पर मान लीजिए कोई एक नंबर है, उसके पीछे और आगे दो दो नंबर है, तो इवन नंबर हुआ कि नहीं? इधर भी उधर भी तीन तीन है, तो भाई उसके आगे पीछे। बोलता है if a frequency distribution is not symmetrical, अगर इवन नहीं बटा हुआ है, it is said to be क्या बोलिए, स्क्यूनी। ठीक है, यानी अगर यहां पर बोल रहा है if a frequency distribution is not symmetrical, अगर इवन नहीं है तो इसको क्या बोलेंगे? स्क्वीड बोलेंगे। यानी आपका एमसीक्यू एक और तैयार हो गया। एनी डिविएशन फ्रॉम सिमेट्री, अब सिमेट्री का मतलब तो इवन बोले ही है कि किसी भी तरह का डिविएशन, डिविएशन कहीं पढ़े थे आप लोग, मीन डिविएशन, स्टैंडर्ड डिविएशन, किसी को एज्यूम करके जो डिविएशन करते हैं। बोलता है any deviation from symmetry is called skewness. यानी skewness का फॉर्मूला, यानी skewness किसको बोलते हैं? Any deviation from symmetry is called skewness. अगर इवन नंबर को लेके, यानी बीच के नंबर, इवन मतलब ये नहीं कि टू फोर सिक्स के बारे में बात कर रहे हैं, इवन ऑड कोई भी, यानी बीच के नंबर को लेके अगर हम लोग उससे डिविएशन करेंगे तो उसी को हम लोग क्या बोलेंगे? skewness बोलेंगे। Skewness is the lack of symmetry, यानी skewness का एक और Definition हो गया। skewness किसको बोलते हैं? लेक ऑफ सिमेट्री को। और skewness में भी पॉजिटिव और नेगेटिव, skewness पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है। और इसको कैसे डिनोट करते हैं? बीटा वन से डिनोट करते हैं। यहां तक तो अब हो गया, यानी अब skewness का आपको फॉर्मूला हो गया। skewness का फॉर्मूला इतना बड़ा लिखने का दरकार नहीं है, आप सीधा लिखेंगे skewness के बारे में। Any deviation from symmetry is called skewness, या फिर skewness is the lack of symmetry, दोनों का बात बराबर ही हुआ। ठीक है जी। अब आइए हम लोग देखेंगे कि कितने टाइप से skewness का हम लोग फिगर बना सकते हैं। इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी तीन होंगे। पहला देखिए, यहां पर एक फिगर बना हुआ है जो कि बेल यानी घंटी का शेप लिए हुए है। ऊपर में खाली लगा लीजिए, बजाते रहिए, ठीक है। लेकिन ये शेप जो आप देख रहे हैं, अगर यहां पर हम बोलेंगे जो पहला इसका प्रॉपर्टी है जिसको हम लोग symmetrical distribution बोलते हैं, यानी symmetrical distribution जब सवाल सॉल्व करेंगे तो symmetrical distribution वहां पर skewness क्या हो जाता है, जीरो। यानी अगर सिमेट्रिकल वर्ड कहीं पर भी यूज होगा that means skewness का वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। skewness निकालने के लिए बोलेगा तो skewness तो जीरो हो गया। अरे skewness को हम लोग क्या बोलते हैं, बीटा वन भी तो बोलते हैं, यानी वो भी जीरो हो गया। और यहां पर क्यों जीरो हुआ, क्योंकि कंडीशन यहां पर यह हुआ कि मीन, मोड और मीडियन तीनों क्या हो गया, इक्वल हो गया। अब आपसे पूछेगा कि अगर symmetrical distribution normal symmetrical distribution है या बेल शेप्ड का कर्व है तो वहां पर मीन, मीडियन और मोड क्या होगा भाई, इक्वल होगा। ग्रेटर देन लेस देन करके आपको देगा, तो ये चुनना है भाई। skewness का वैल्यू क्या होगा, जीरो होगा। बीटा का वैल्यू क्या होगा, जीरो होगा। तो एमसीक्यू के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Symmetrical distribution, a normal curve is bell shaped in which the value on either side of an average are symmetrical. जैसा कि अभी आपने देखा था कि symmetrical distribution किसको बोलते हैं, कि एवरेज दोनों साइड इवन रहता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं। देखिए symmetrical distribution, normal curve is bell shaped curve in which the value on either side on average are symmetrical even. तो आपको इससे पहला जो प्रॉपर्टी है उससे क्या पता चला कि जब symmetrical distribution बोलेगा तो skewness का वैल्यू जीरो हो जाएगा, बीटा का वैल्यू जीरो हो जाएगा, और कंडीशन क्या होगा, मीन, मीडियन और मोड क्या होगा, इक्वल होगा। ओके, अब अगर एक सवाल दे दिया मीन भी टेन, मोड भी टेन और मीडियन भी टेन, और बोलेगा भाई तीनों टेन है, तो आप बताइए skewness क्या होगा, तो भाई जीरो होगा। ठीक है, या skewness जीरो दे दिया, बोला अगर if skewness या बीटा वन इज जीरो तो कंडीशन कौन सा फुलफिल होगा, तो भाई मीन मोड मीडियन क्या होगा, इक्वल होगा। जैसे भी बोल दीजिए तो एमसीक्यू आप खुद तैयार कर सकते हैं। सेकंड।
सेकेंड वन देख रहे हैं positively skewed distribution. इसमें होता क्या है, यहां पर जो सेकंड प्रॉपर्टी आप देख रहे हैं, यहां पर आप देख रहे हैं मीन ग्रेटर देन है किससे, मीडियन से, ग्रेटर देन किससे है, मोड से। यानी हम लोग बोल सकते हैं कि जो skewness है जिसको बीटा वन बोलते हैं वो ग्रेटर देन जीरो होगा। क्या होगा, ग्रेटर देन जीरो होगा। क्या हुआ, a distribution is said to be. अब सवाल ये हो रहा है कि हम लोग positively skewed distribution किसको बोलेंगे, तो देखिए इधर हम खड़ा है दाहिना साइड, मेरा दाहिना साइड में ये देख रहे हैं लॉन्ग टेल बना है, तो longer tail towards the right called positively skewed distribution. यानी हम बोल सकते हैं a distribution is said to be positively skewed if the frequency curve has a longer tail towards the higher value. इधर में हायर वैल्यू होता है। अब लेकिन सर सवाल कैसे आएंगे, अगर मान लीजिए आपको दे दिया मीन 12 और मीडियन 10, तो आप कैसे लिखेंगे, भाई मीन बड़ा है ग्रेटर देन है मीडियन से, तो बोलेगा कि ये कैसा skewness है, तो कैसा skewness कह रहेगा बोलिए, है कि नहीं। अगर मान लीजिए आपको मीन दे दिया 12 और मोड दे दिया 10, तब भी तो हम ऐसे ही लिखेंगे ना, ये जरूरत थोड़ी नहीं कि तीनों देगा। तो 12 और 10 तब भी इसी तरह से बनेगा, क्योंकि मीन ग्रेटर देन है किससे, मोड से, तब भी वो क्या कहलाएगा। अब मान लीजिए एक और एमसीक्यू बन सकता है, बोलेगा कि under positively skewed distribution condition क्या होता है, प्रॉपर्टी क्या होता है, कंडीशन क्या होता है, तो मीन ग्रेटर देन होता है किससे, मीडियन से, ग्रेटर देन किससे होता है, मोड से। अब एक चीज और भी एमसीक्यू में आ सकता है, और क्या आ सकता है कि भाई अगर longer tail towards the right called, अगर राइट साइड में तो क्या बोलेंगे, वहां पर डैश दे दिया पॉजिटिव नेगेटिवली, तो क्या बोलेंगे, positively skewed distribution. तो एमसीक्यू तो भाई किस तरह से बनेगा, सवाल कैसे आएंगे ये भी दिखाएंगे, पहले तीनों का कंडीशन तो देख लो। आइए तीसरा कंडीशन को देखते हैं, देखो और समझो। तीसरा जो skewness का प्रॉपर्टी है उसमें आप देख रहे हैं कि जो ये लॉन्गर टेल है, देखिए अगर राइट में नहीं है लेफ्ट में है, नेगेटिवली अगर लेफ्ट में रहेगा तो उसी को क्या बोलेंगे, बोलिए स्क्विंड। कंडीशन क्या होगा, मीन आप देख रहे हैं less than median less than mode. अब अगर मोड बड़ा होगा उसके बाद मीडियन होगा फिर मीन होगा, तो सजाने बोलेगा तो ऐसे सजाइएगा, ठीक है ना। अब देखो longer tail towards the left called negatively skewed distribution, ठीक है, फॉर्मूला भी लिखा दिए भाई, किसको बोलते हैं इससे भी पता चल गया, एमसीक्यू आ सकता है, ये भी पता चल गया। यानी skewness को बीटा बोला जाता है, बीटा वन, बीटा वन देख रहे हैं लेस देन है किससे, जीरो से। अगर beta one less than zero is called, क्या बोलेंगे, negatively skewed distribution. Negatively skewed distribution में भाई मीन मीडियन मोड कैसे लिखा जाएगा, तो ऐसे लिखा जाएगा। तो सारे तरह के एमसीक्यू एंड तीनों तरह का कंडीशन आपको पता चल गया। अगर बेल साइज में रहेगा तो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन हुआ वो, बेल अगर शेप में है तो नॉर्मल, और अगर राइट साइड में है पॉजिटिव, लेफ्ट साइड में है तो नेगेटिव। और वहां पर जहां पर आपको बोले थे नॉर्मल होगा, वहां mean mode median is equal to हमेशा इक्वल होता है, इसलिए skewness जीरो होता है, या फिर skewness जीरो बोल दो या बीटा वन जीरो बोल दो। ओके कंप्लीट। अब आइए देखते हैं इसे सवाल कैसे बनता है। देखो अब क्या बोल रहा है आपको कि comment on the following result of averages of any distribution. आपने भी देखा था कि डिस्ट्रीब्यूशन अगर इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड रहता है बोथ साइड तो skewness कहलाता है। ओके, अब वहां पर हम लोग तीन प्रॉपर्टी देखे थे कि कब हम लोग नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन बोलेंगे यानी skewness जीरो होगा, और कब हम लोग पॉजिटिव और कब नेगेटिव बोलेंगे, ये यहां हम लिख के रख दिए। अब यहां पर बताओ ए एम मतलब दस है और मीडियन ग्यारह है, तो भाई इसको हम कैसे लिखेंगे? यहां पर मीन और मीडियन दिया हुआ है तो ऐसे लिखाएगा, मीन से मीडियन बड़ा है, जिधर बड़ा रहता है उधर ही ब्रैकेट खुला रहता है, जिधर ब्रैकेट खुला है मतलब वही बड़ा है, तो मीडियन, तो हम इसको कैसे लिखेंगे? ये देखिए ऐसे लिखेंगे। जब ये कंडीशन आ गया तो क्या होगा, नेगेटिव। आ रहा है समझ में? अब देखिए ए एम पंद्रह और मीडियन बारह, अब ए एम पंद्रह है, बड़ा है, मीडियन छोटा है, तो इस बार ऐसे लिखाएगा तो क्या हो जाएगा, पॉजिटिव, क्योंकि देखिए हम लिख के रख दिए जो पढ़ाए अभी तक उसको तो यहां पर हम, मेरा आदत है ना लिखने का। तो अब देखिए यहां पर अब मोड ग्यारह मीडियन, भाई मोड और मीडियन दिया हुआ है, कोई दिक्कत का बात नहीं, मीडियन बड़ा है, देख रहे हैं, इसके बाद मोड, यानी ये वाला बात हो गया। अब लेकिन मीन नहीं दिया, अरे कोई दो दे रहा है ना यार, वहीं से बिठा लो ना, तब ये किसको डिनोट कर रहा है, पॉजिटिव। अब आइए ए एम चौक द मीडियन, अब फिर ए एम बड़ा है तो फिर पॉजिटिव हो गया, और यहां पर देख रहे हैं मीडियन ग्यारह मोड तेरह है, तो अब देखिए यहां पर मीडियन छोटा है मोड बड़ा है, तो नेगेटिव हो गया। अब इससे सवाल कैसे आएंगे ये आप देख चुके हैं। तो उम्मीद करते हैं आपको जो गिला शिकवा था मेरे से, यानी Mathur Sir Classes से, वो पूरा हो गया। अगर पूरा हो गया तो फिर वही बात है ना, जितना कुछ बताए हैं अगर पूरा आपके दिमाग में भेजा में घुस गया, क्योंकि Mathur Sir Classes is equal to होता है कोई बात को आपके दिमाग में घुसा देना। यही बात खाली इतना सा बात को घुसाना था, उम्मीद करते हैं घुस गया होगा। अगर घुस गया तो उम्मीद करते हैं कि आप जो सब्सक्राइब कर लिए थे उसको कंटिन्यू रखेंगे और शेयर बनता है, ये बात पूरा दिमाग में उठा लीजिए, ठीक है, क्योंकि इतना खटाली कर रहे हैं यार, किसके लिए? आपके लिए। आप बोलेंगे सर अपने लिए, ये तो थिंकिंग है, सोच है, जैसा सोचेंगे वैसा ही समझेंगे, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग, और फिर इसमें एक टॉपिक है जिसका डिमांड बहुत है। काफी लोगों ने मेरे को फोन करके बोला कि सर कर्टिसेस, कर्टिसेस का भी कुछ बताइए, उसमें भी बहुत दिक्कत आता है। तो यार दिक्कत आता है आपको, फिर माथुर सर क्यों है? माथुर सर पहले भी आपका हेल्प करता था, आज भी कर रहा है और आने वाले दिनों में भी करेगा, ठीक है। इसीलिए आइए हम उसको भी बताते हैं।